हेलो एवरीवन, नमस्कार आप सभी को bihar adda247 YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं upma alankar. अलंकार यानी काव्य की सुंदरता का साधन, सुंदरता बढ़ाने वाले तत्व। ठीक है, हम जानते हैं अलंकार क्या होते हैं। अलंकार मतलब होता है सुंदरता का साधन। ठीक है, अलंकार मुख्य रूप से तीन प्रकार के होते हैं, शब्द अलंकार, अर्थालंकार और उभयालंकार। ठीक है, मैं यहाँ पे आपको बता देती हूँ अलंकार कितने होते हैं, तीन, शब्दालंकार, अर्थालंकार और तीसरा अलंकार का प्रकार है आपका उभयालंकार। उभयालंकार। लेकिन अब आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं अर्थालंकार का एक भेद जिसे हम जानते हैं upma alankar के बारे में। तो इस वीडियो में मैं आपको upma alankar को पहचानने की ट्रिक बता रही हूँ, एक ऐसी ट्रिक जिससे आपको कभी भी फिर upma alankar से संबंधित कोई भी डाउट नहीं होगा। तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखना है और साथ ही साथ वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। चलिए तो शुरू करते हैं हम। सबसे पहले हम बात करेंगे उपमा शब्द का अर्थ क्या है। उपमा, उपमा शब्द का अर्थ क्या होता है? उपमा का अर्थ होता है तुलना करना या फिर समानता दिखाना। उपमा का अर्थ होता है तुलना करना या फिर समानता दर्शाना। ठीक है, नाम से ही स्पष्ट है upma alankar. जब कविता में कवि किन्हीं दो वस्तुओं, किन्हीं दो घटनाओं या किन्हीं दो व्यक्तियों के मध्य तुलना करे या समानता दर्शाए। ठीक है, जैसे मैंने यहां पर आप लोगों को समझाया कि राधा का मुख चंद्रमा के समान है। मैंने यहाँ पर आप लोगों को क्या बताया कि जो राधा का मुख है वो चंद्रमा के समान है, मतलब राधा के मुख की तुलना चंद्रमा से हो रही है। ठीक है, तो आप देखेंगे जब भी आप कोई एक ऐसी कविता पढ़ रहे हैं जिस कविता में किन्हीं दो वस्तुओं, व्यक्तियों, दो घटनाओं के मध्य आपस में तुलना हो रही हो या फिर उनमें समानता दर्शाई जा रही हो, वहां पर होता है आपका upma alankar. अब upma alankar के लिए हमें सबसे एक आसान सी जो ट्रिक है वो ये है कि upma alankar में वाचक शब्द का प्रयोग होता है।
ठीक है। लेकिन इसके पहले हम जानेंगे उपमा अलंकार के चार अंग, ठीक है। अभी तो हमने ये जान लिया कि तुलना होती है, अब तुलना किसकी होती है, किससे होती है, तुलना के लिए हम किस शब्द का प्रयोग करेंगे, ये भी हमारे लिए जानना आवश्यक है। तो उपमा अलंकार के चार अंग होते हैं, याद रखना उपमा अलंकार के चार अंग हैं। पहला अंग होता है उपमेय, ठीक है। उपमेय, उपमेय का अर्थ होता है जिसकी तुलना हो। उपमेय मतलब होता है जिसकी तुलना हो, ठीक है। फिर दूसरा होता है आपका उपमान। उपमान शब्द होता है जिससे तुलना हो, ठीक है, जिसकी तुलना हो, जिससे तुलना हो। उपमेय और उपमान याद रखना, जिसकी तुलना हो, जिससे तुलना हो। अभी हमने उदाहरण क्या देखा था, राधा का मुख चंद्रमा के समान है, तो चंद्रमा यहाँ पे क्या हो जाएगा, उपमान हो जाएगा, क्योंकि तुलना चंद्रमा से कर रहे हैं। और राधा का मुख, मुख क्या हो जाएगा, मुख हो जाएगा आपका उपमेय, क्योंकि हम मुख की तुलना कर रहे हैं, ठीक है। जिसकी तुलना करते हैं वो कहलाता है उपमेय, और जिससे तुलना करते हैं वो कहलाता है हमारा उपमान, ठीक है। उपमेय उपमान साधारण धर्म, साधारण धर्म मतलब कि तुलना के लिए हम किस गुण धर्म का प्रयोग कर रहे हैं। यहाँ पे साधारण धर्म हमारा क्या हो जाएगा, मुख, ठीक है। और फिर आता है हमारा वाचक शब्द। वाचक शब्द का तात्पर्य है तुलना के लिए हम किस शब्द का प्रयोग कर रहे हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पर ले लिया समान, ठीक है। तो ये जो समान शब्द है ये हो जाएगा वाचक शब्द। याद रखिए उपमा अलंकार की परिभाषा कहती है कि जब कवि कविता में किन्हीं दो वस्तुओं, किन्हीं दो व्यक्तियों, किन्हीं दो घटनाओं के मध्य आपस में तुलना कर रहे हो या फिर समानता दर्शा रहे हो, वहां होता है आपका उपमा अलंकार। और याद रखिए उपमा अलंकार में हमेशा कोई ना कोई वाचक शब्द होगा, कोई ना कोई वाचक शब्द होगा, ठीक है। जैसे मैंने यहां पर शब्द ले लिया सा, सम, सी, समान, सरिश इत्यादि, ये हो गए हमारे वाचक शब्द, ठीक है। अब मैं इसको अगर एक गाने को बताऊं कि क्या लिखा है, चांद सी महबूबा होगी कब ऐसा मैंने सोचा था, हाँ तुम बिल्कुल वैसी हो जैसा मैंने सोचा था। तो चांद सी महबूबा होगी, मतलब यहाँ पर महबूबा की तुलना चांद से की गई है और वाचक शब्द क्या लगाया है, चांद सी। तो ये जो शी शब्द लगा है ना, ये है आपके upma alankar की पहचान।
ठीक है, ये क्या है? ये है उपमा अलंकार की पहचान। बस अब आप कोई भी एक ऐसा कोई भी कविता देख लीजिए, अगर कविता में वाचक शब्द का प्रयोग हुआ है, या कोई भी वाचक शब्द सा, सम, सी, समान, सरिश, कोई भी वाचक शब्द लगा हो, वहां हो जाएगा उपमा अलंकार। और उदाहरण से हम समझते हैं एक, हाय फूल सी कोमल बच्ची हुई राख की ढेरी। ठीक है, तो यहां पर अगर हम गौर करें तो क्या लिखा है, हाय फूल सी कोमल बच्ची। सबसे पहले नजर यही डालो कि इस कविता में सी शब्द आ गया, सी शब्द आ गया मतलब वाचक शब्द है, और यदि कविता में वाचक शब्द है तो वो हो जाएगा आपका उपमा अलंकार। ठीक है, कौन सा अलंकार? उपमा अलंकार। अब यहाँ पे देखेंगे तो क्या लिखा है, हाय फूल सी कोमल बच्ची, मतलब मेरी जो कोमल बच्ची थी, यहाँ पर बच्ची की तुलना एक फूल से की गई है, तो यहाँ पर जो बच्ची है वो हो जाएगा आपका उपमेय, और जो फूल है, फूल शब्द हो जाएगा आपका उपमान। ठीक है, तो जब किन्हीं दो वस्तुओं, व्यक्तियों, दो घटनाओं की मध्य तुलना की जाए या समानता की दिखाई जाए, वहां होता है आपका उपमा अलंकार। और उपमा अलंकार को पहचानने की सबसे साधारण ट्रिक यही है कि उपमा अलंकार में कविता में किसी ना किसी वाचक शब्द का प्रयोग हुआ होगा, किसी ना किसी वाचक शब्द का प्रयोग अवश्य हुआ होगा। और याद रखिए, अगर वाचक शब्द नहीं है कविता में तो वो कहलाता है रूपक अलंकार। मैं जल्दी ही एक और वीडियो लेकर आऊंगी जिसमें मैं आपको रूपक अलंकार को पहचानने की भी शॉर्ट ट्रिक पढ़ाऊंगी, लेकिन तब तक के लिए याद रखिए उपमा अलंकार को पहचानने की ट्रिक यही है कि किसी शब्द में, किसी कविता में, दोहे में वाचक शब्द का प्रयोग किया गया होगा। ठीक है, चलिए, तो मुझे उम्मीद है ये जो जानकारी मैंने आप लोगों को दी है ये आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी। ठीक है, तो बस एक बार एक काम क्या करो कि जब भी आप कोई वीडियो देखते हो इस पढ़ाई से संबंधित, विशेष तौर पर पढ़ाई से संबंधित जब भी कोई वीडियो देखते हो तो उसको शुरू से लेके अंत तक पूरा देखा करो। ठीक है, चलिए, तो और भी इंटरेस्टिंग इस प्रकार के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं हम हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye bye, take care.